बुड़ो मुनी दोस्तों आज कुछ देशी गाउं की जुगाड जिससे हम महीने के हजारों रुपे बचा सकते हैं और घर की ही चीजों जुगाडों से अपने घर और किचिन की कैसे समालते हैं दोस्तों चोटे चोटे चीजों से अपने काम हासान बना लेते हैं बच्चों को पीजा बर्गर मैगी नहीं खिलाते हैं बच्चों को पेड़ भाते हैं श्वस्त रखते हैं और इस तरीके चीजों में अपनी फुसी दून लेते हैं घर की मच्र मक्षी भाग जाएंगे घर म तो चलती है दोस्तों देख लेते हैं पैला टिप्स अब इस तरीके से कद्दू आता है जैसे साम को आता है सुवह हमें इसको बढाना है तो अगर रात में रख देगे प्रेज है नहीं तो यह उपर बिल्कुल शूख तर जाएगा तो इसमें हमें क्यातना है थोड़ा सा एक नहीं चुटा तो हमें एक मून तेल लगा लेना है हातों में बहुत आसानी से इसको हम कट कर पाएंगे तो दोस्तों इस तरीके से चुड़ी चुड़ी चीज़ों से आप कापी अपने काम बना सकते अब दोस्तों जैसे लग जया जूस तो आपका समय ही बरबाद होगा औ दोस्तों हमें जल्दी परती हो और इस तरीके से हमें चाना है तो जल्दी रहेएं तो इस तरीके से चुड़ी चुड़ी चीज़ों से पंने Kaam Самo कद्दू भी कड़ इसके बाद आप सावुर से हाथ दूल लेजिएगा और इस तरीके से कद्दू बहुत अच्छे से कड़ जाएगा आपका दो तीन तक रखा भी रहेगा अगर इसके उपर थोड़ा सा पेल का लेप लगाने बीना पिर इसे कोई भी इसमें सुखापन नही होगा जो आफिक ग्ला टेक्सिक देख लेते हैं कि जो बच्चे इस्टिक आइसक्रीम खाते उसकी इस्टिक बच्टी है तो कि इस तरीके से इस्टिक लेगा अग्यी दोस्तों एक देशी गाउं का चुटर्ण है जिससे हमें कहंटीकी जरूर पढ़ती है अगर आगर बार गोरें इसटिक लगा लिए इस करो लाइब बेशी ही कुछा। प्रवार किया है आप देटेते हैं अंगलाटेट क्या होते हैं जो बड़ी-बड़ी लोग होते हैं बच्चों को पीजा है बर्गर हैं मैगी है यह पास्ता चीज किलाते हैं वगर हम लोग अपने बच्चों को फीड बढ़ते हैं, चोड़ी छोड़ी कुछी में अपनी कुछी फूल लेते हैं, बच्चों को भीमार नहीं करते हैं, बच्चों की आदित विगाडते हैं, तो दोस्तों हमी लेना है, एक आलू कट दिया है, प्याज है, मिर्ची है, सोया तो उसे कही थोड़ा सा इसमें खर्चा है और बच्ची भी सेयत बंद रहेंगे जो चीजे होती है पास्ता है मैगी इसे बच्चों के फीर दर्थ करने लगते बच्चों की आदत बिगड़ जाती है फिर बच्चे खाना भी नेड़ी खाते हैं तो इस तरीके से हम लोग अप बच्चों के लिए जरूर इस तरीके से खाने की आदत डाले है आप दिख लेते हैं दोस्तों ऐसी चीजे हैं जो नारियल होता है इसे हम क्या कर देते हैं और इसे फेक देते हैं तो बिल्कुल नहीं फेकिएगा और इसे कैसे इस्तेमाल करना है तो दोस्ते इससे आज आपका घर पूरा महर चाएगा मच्चर मक्खी पूरा दूर हो जाएगा आपको कोई मास्कीटो कुछ भी जरूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों देशी जुगार है यह गाउं की इस्टाइल हम लोग इसी तरीके से करते हैं अपने घर को बहुत अच्छे से इनर्ची मिलती है और महर भी उत्ती है थोड़ा सा इसमें घी लगा लेंगे इस तरीके से मुम्मती बना जो इली वाली होती है दूप उसमें हम थोड अब अच्छे से इसको खड़ी कर देंगे और इस तरीके से आप हमेसे जला देना और क्या हो धूआयो array अगर इस तरीके से रख्टे के तो हावा सलती है और यह घलेगी और इस जी पर बहुआ बर बढ़ेगी एइसने निकलता है बू नहीं हुपाईगा और इसमें आपने तो दोस्तों इसमें एगी छीत रखना अगर चादा रखेंगे तो इसका जो धुआ है सारा निकलता रहेगा इस तरीके से आपको जहां रखना है जहां रख दिए के एक रूम में पूरे घर से पूरे रूम में आपके जी धुआ है पैल जाएगा और मक्षर मक्षी है जो तो दोस्तों यहीं नहीं है पैसा थोड़ा सा दिमाग भी लगाना होता है और दिमाग से अपने काम आसान बना लेती तो तो दोस्तों इसी तरीके से हम अपने हजारों रुपए साल के लागों रुपए बचा सकते हैं चोड़ी चोड़ी चीजों से अपने काम आसान बना आप जुस्तों कुछ कपड़े होते हैं जैसे नाइटी बगारा नाइटी है बच्चों के सूप है कुछ सर्ट है टी सेट इसके हम क्या करते हैं तो चलते हैं देख लेते हैं बहुत यूजफुल चीज बनने वाली है हर कोई बनाएगा जरूर आपको चार वाय चार गया बारा वाय जितने का आपको नफ करना मिने बता दिया है इस तरीके से कुछ हमने ये वारा वाय का काटाता है तो फुस आपको अपने घदे के हिसाब से पीस कट कर लेना वे लिए इस तरीके से आपको जोइंट कर लेना तो दो styl ws में चैशन गझाला जरूरी होता है तो इस तरीके से आप बना लेजिए और कोई साड़ी हो तो यह जैसे साड़ी पुरानी हो गए लिए को समेधान में मि कवर बन गया है इसे तरीके से आप नए कपड़ी का बना लेजिएगा बहुत अच्छे से अल्ड अलग अलग तरीके से बना लेज़एगा अगर हम दूसरा मनाएंगी तो आपको और दिखाएंगे तो इस तरीके से एक दूसरा और मनाया और एक गद्दा बना रखता है तो आलग अलग तरीके से आप जरूर बनाईएगा बहुत अच्छे लगते हैं और यह साड़ी का नीची साड़ कर दिये या प्लेड कोई कपड़ा लेजिएगा उसको लगा दे तो देख लेते हैं दोस्तों यह गद्दे के कवर अगर हम गद्दे में इस तरीके चड़ा लेते हैं तो फिर गद्दा बार बार दुलता नहीं और यह कवर बना लेगे तो इसको हफते 15 दिन में आसानी से दूलता ही रहता है और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है त देखते हैं यह कहीं कूट्टी का है तो इस तरीके से ऐस में लगर इसिसमें 30 os neighbours अपने घर किजी चीजेह हम मार्केट में लेने जाते हैँ तो बहुत महींगी में मिलती है इसी तरीके से फोड़े-छोड़े जो कपरे होते जान घर में इसलाई होते हैं बहूत अच्छे स कर सकते हैं,। आप तेखे लेती हैं जो जो बाल होते है।। ऽो क्या तरफे लिगते लिए लिए लानीते दमेर हैं जो दे साल इसका पजिवा परपने लगाते हैं। वहां पोति से पंधाना में, ईससे तरीके से 5 मिनित आप पर नाने में लेना है उसको सटाना है दोनों हातों से जो टो हैं अबेंगे यह धलिए और जाको में झाएं आपको इस तरीके से करने है कोई सा तेल आपका कड़वा तेल हो कोई हम दोस्तों जो सर्सों का देशी सर्सों का जो काली लाहा होती उसी का तेल डालते हैं जो गर्मी पड़ने लगती है तब इसका थोड़ा अवला का तेल डालते हैं नहीं सुरू से हम इसमें सर्सों का जो तेल था इसी तरीके से डालत थोड़ा तेल जादा डालना पड़ता है पांच मिनट का समय निकाल पर अब जो पुंची है दोस्तों इसको महीने में एक बार जरूर कट करें अगर आपकी दो नक्थे के होगी तो आपके बाल बिलकुर नहीं बढ़ेंगे जी दोस्तों कोई बनापी नहीं कोई चीज हम नह और इसी तरीके से रके स्थाव का तेल जब ठंड परती है तो सुध्य सरषों का तेल जो घर का होता है वही डालते हैं सिरफ इस तरीके से हमारा डालने का तरीका थोड़ा अलग कोई भी आप तेल डालो मगर डालने का पांच मिनट समय निकाल और पहले तेल को डाल इसके बाद थप थपा दिए फिर फिंगर से लगा तो आपके भी बच्चों के बाल बहुत अच्छे से बढ़ेंगे मार्केट में मीर्केट में और मसीन अपके घर में तो इस बाल रजाएंगे से चुनी बनाईएगा थाल पोस बना लेजेगा इस चीजों के हमें नौरात्री में जैसे पूजा करने जाते हैं तो जरूरत पढ़ती ही पढ़ती रहती है तो दोस्तों छोड़े छोड़े चीजों से बहुत सारे आप कम अपने बना सकते हैं और अपने उसी उसी में निकाल सकते हैं तो दोस्तों ये एक खालपोस बनकर के रेवी हो गया मंदल में जाते हैं तो लाल चुनरी की जरूरत पड़ती है तो इसी तरीके से आभी बना लेजे करवा चोतारा है उसमें भी काम आएगी और अभी देवी मा का दिन चलना है तो इसमें भी काम आएगा तो दोस्तों आपक जो आप पैसे खर्श करके करते हैं तो दोस्तों अच्छा लाग लाइक कीजिए शेर कीजिएगा चैनल में पहली बार आए हो